Two concentric circles of radial A and B, मतलब दो concentric circle हैं, मतलब कैसा होता है जिसका सेंटर एक हो। concentric circle मतलब जिसका एक ही सेंटर हो, उन्हें दो, उन दोनों सर्कलों को क्या कहते हैं, concentric circle कहते हैं। जिनका सर्कल क्या हो, एक ही हो, जहां पे ए एंड b रेडियस है, मतलब एक रेडियस ए है एक सर्कल की, एक सर्कल की रेडियस b है, और जहां पे A is greater than B और रेडियस ए की बड़ी है, ज़्यादा है b की, b से, b रेडियस से, ठीक है। आर given दे रखे हैं। Find the length of the chord of the larger circle, तो बड़े वाले सर्कल की जो कॉर्ड है उसकी लेंथ बतानी है, which touch the smaller circle, और जो कि स्मॉलर सर्कल को टच करती है उसकी लेंथ बताओ। देखिए भैया कैसे करेंगे। सबसे पहले बनाएंगे हम सर्कल, सबसे पहले बनाएंगे हम सर्कल जिसका एक सेंटर है ओ, ठीक है। यहाँ पे कोई दिक्कत बताओ किसी को। पहले इसको एक काम करते हैं, इसको छोटा बनाते हैं, फिर इसी के साथ में एक इसका क्लोन करेंगे जिसको हम बड़ा बनाएंगे। अब क्या करेंगे, हम इसको थोड़ा सा बड़ा करेंगे इससे, और सेंटर दोनों का रख देंगे समान। बोलिए तो को सेंटर हो गया दोनों का क्या इक्वल, और सर्कल हो गए दोनों अलग अलग, दोनों सर्कल अलग है, सेंटर दोनों का सेम है। क्लियर। अब देखो सेंटर तो ये हो गया ओ, इसको मान लेते हैं सेंटर ओ। अब एक कॉर्ड है जो कि एक कॉर्ड है, लॉन्गेस्ट कॉर्ड बनाते हैं, जो सर्कल छोटी वाले को टच कर रही है, छोटे वाले सर्कल को टच करते हुए जाती है एक कॉर्ड, ये रही। ये देखो भैया ध्यान से देखना है ना, थोड़ा सा अलाइन कर लेना चीज़ों को तो हमारे लिए अच्छा लगेगा देखने में भी समझाने में भी, इसलिए मैं बस थोड़ा सा टाइम लगा रहा हूँ कि समझने में आसानी हो चीज़ों को। चलिए देखिए दो concentric circle बन गए हमारे जिसका एक ही सेंटर है। एक कॉर्ड बना दी जो हमने बड़े सर्कल की एक कॉर्ड है जो कि छोटे सर्कल को टच कर रही है, यहाँ पे टच कर रही है, ठीक है। अब रेडियस है इनकी ए और b, ए की ज़्यादा है, ए की रेडियस ज़्यादा है मान लेते तो ये देखो ये वाला जो है हमारा, इसको बना देते हैं ये, ये जो है वो बड़ी रेडियस क्या है, ज़्यादा है। ये रेडियस क्या है, ए है, ये रेडियस ए है। और एक छोटी रेडियस है, क्या है, एक हमारी छोटी रेडियस है ये, देखो ये क्या है, ए, ये रेडियस ए है, ठीक है, ए नहीं है बी है, छोटी वाली रेडियस बी है, बड़ी वाली रेडियस हमारी क्या है, ए है। और इसको मैं क्या करता हूँ, मिला देता हूँ, मिला देता हूँ इसको। तो देखो ओ ए, अब मान लीजिए इनका नामकरण कर लेता हूँ थोड़े से कुछ, ये लिख दिया मैंने ए, ये लिख दिया मैंने बी, ये जहाँ टच कर रही है उसको लिख दिया पी, ठीक है। एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर रहा हूँ ऐसे नीचे, ठीक है। अब देखो अगर ध्यान से देखोगे तो टेंजेंट है मेरा, ए बी क्या है, tangent, A B is a tangent on circle O, कौन से, स्मॉलर सर्कल। तो स्मॉलर सर्कल के लिए मेरा ए बी क्या है, एक टेंजेंट है, क्लियर है, टेंजेंट। और टेंजेंट पे जब कोई नॉर्मल एक रेडियस ड्रॉ की जाती है तो ये क्या है, बी है। ये किसके बराबर है, ये बी के बराबर है, ये रेडियस ही तो है, ये रेडियस है। और जो रेडियस होती है टेंजेंट पे हमेशा क्या होती है, नॉर्मल, क्या होती है, नॉर्मल होती है। नॉर्मल का मतलब 90 डिग्री का एंगल बनाती है। एम आई राइट? देखो ड्रॉ किया हुआ बहुत प्यारा लग रहा है और समझ में आ रहा होगा सब कुछ। अब हमें क्या निकालना है, हमें निकालनी है length. Find the length of the chord of the larger circle. तो ये लार्जर सर्कल की जो कॉर्ड आई है ए बी, इसकी लेंथ निकालनी है, इसकी मुझे लेंथ निकालनी है। क्लियर है? चलो अब कैसे निकालेंगे देखो। निकालने के लिए हम क्या करेंगे, इसको ट्रायंगल बनाएंगे। क्या बनाएंगे बेटा, ट्रायंगल। ट्रायंगल देखो, in triangle O P B, O P B, O P B में देखिए ओ बी बराबर है किसके, ए के, ओ पी बराबर है किसके, बी के। ये क्या है, रेडियस ऑफ लार्जर सर्कल। ये क्या है, रेडियस ऑफ स्मॉलर सर्कल। ठीक है, कोई डाउट इसमें, कुछ नहीं। तो इन ट्रायंगल ओ ए पी, ये कैसा ट्रायंगल है, राइट ट्रायंगल। तो राइट ट्रायंगल में क्या होता है, 90 डिग्री के सामने की साइड हमेशा क्या होती है, हाइपोटेनियस। तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर इज इक्वल टू होता है किसके बराबर हमारा, तो मतलब मुझे देखो मैं पी बी निकाल लेता हूँ, क्या निकाल लेता हूँ, पी बी। तो P B is equal, P B का स्क्वायर इज इक्वल टू होगा क्या, ओ पी का, ओ बी का स्क्वायर minus O P का स्क्वायर। ओ बी क्या है बेटा? A square minus B square. P B बराबर आ गया किसका? रूट के अंदर A square minus B square. A square minus B square आ गया यहाँ तक। कोई बताओ इसमें कोई समस्या किसी को, किसी भी बच्चे को बताओ यहाँ पे? नहीं तो आगे बढ़ते हैं। देखो अब ये इतना आ गया, अब ए बी हमें निकालना है, ए बी निकालना है। ए बी क्या होगा? A B equal to होगा twice of P B. A B क्या है? ट्वाइस ऑफ पी बी है भाई, पी बी के बराबर बड़ा ही तो है। क्यों है? क्योंकि देखो ओ पी क्या है, जो ओ पी है, ओ पी क्या कर रही है? कॉर्ड ए बी को बाइसेक्ट कर रही है। ओ बी क्या कर रही है? OP is bisector of chord A B. और बाइसेक्टर है इसका मतलब क्या है? ये दो बराबर बराबर हिस्सों में बांट रही है। या तो ऐसा समझ लो, ऐसे कर सकते हो ट्वाइस ऑफ पी बी, या फिर आप सिमिलरली इस वाले ट्रायंगल के लिए यही काम कर लो, सेम काम इस वाले ट्रायंगल के लिए भी कर लो। तो इस वाले ट्रायंगल के लिए काम करोगे तब भी वही बात आएगी कि हमें A square minus B square मिलेगा, और उसके बाद दोनों को हम जोड़ देंगे लेंथ को, लेंथ ए और ए बी और पी बी को, तो ठीक है। तो उस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, बाद में, बाद में हम ये भी कह सकते हैं कि yes OP is a bisector of A B. क्यों? क्योंकि दोनों की वैल्यू क्या आ रही है? समान आ रही है, ठीक है। तो दोनों की वैल्यू क्या आ रही है बेटा? समान आ रही है, ये भी कह सकते हैं, क्योंकि आप जब दूसरे ट्रायंगल के लिए काम करेंगे सिमिलरली तो वैल्यू हमारी क्या आई, क्या आएगी? यही आएगी, यही आएगी कि नहीं आएगी जल्दी से बताओ, है ना। तो दोनों तरीके से आप कर सकते हैं क्योंकि आपको दोनों ही बातें पता है। तो आप क्या लिख दें, अब A B is equal to twice of P B, और पी बी की वैल्यू कितनी आई है? रूट में A square minus B square. तो ए बी की आ गई लेंथ ये, तो length of the A B is equal to two twice of root A square minus B square, ये बेटा आ गई आपकी लेंथ, ठीक है, twice of A square minus B square, ये आपकी लेंथ निकल आई। इसको अब समझ लो और क्लियरली आसान तरीके से कर लेना इसको। और अगर आसान कोई तरीका आपको लगता हो तो यू कैन डू दैट, तो और भी तरीके से आप कर सकते हैं। मैं कि ये नहीं कह रहा, देखो हर टीचर मोस्टली हो सकता है आप कहीं पे सॉल्यूशन देखोगे तो कुछ और आंसर कुछ और तरीके से मिले, किसी बुक में देखोगे तो कुछ और तरीके से मिले, मैं कराऊं किसी और तरीके से, लेकिन आंसर मंजिल सबकी एक है, सबकी मंजिल सेम है, हमें पहुंचना आंसर तक ही है एट द एंड। और आंसर क्या है हमारा ये, तो ये हमारा करेक्ट आंसर है, ऑप्शन इसमें नहीं है, पर समझ लेना इस चीज को। यहाँ पे जो मैंने बी लिखा है ये ओ ए नहीं है, ओ ए नहीं है, ये सिर्फ ओ, यहाँ पे भी आपको इस नंबर दे सकते हो, ये बी, ये अंदर वाले स्मॉलर सर्कल की रेडियस है बी, ठीक है, B is a small radius. क्यों? क्योंकि यहाँ दिया है आपको बड़ा बड़ा लिखकर कि A is greater than B, तो ए क्या है, रेडियस ए जो है ज्यादा है किससे, रेडियस बी से, साफ साफ दिख रहा है ऊपर, ठीक है बच्चा।